आम आदमी पार्टी में लगातार विवाद जो है वो बना हुआ है। हालाँकि सरकार को बने हुए एक महीना पूरा हो चुका है। इस मुद्दे पर हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं BJP national spokesperson doctor Vijay Sonkar Shastri ji. Shastri ji, सरकार बन गई है लेकिन विवाद खत्म नहीं हो रहे हैं। चिट्ठियों पर चिट्ठियां भेजी जा रही हैं। अब अशोक तंवर ने केजरीवाल को चिट्ठी लिखी है। किस तरह लेते हैं आपको, क्या ये सरकार विवादों के साथ ही आगे बढ़ेगी और दिल्ली का विकास करेगी?
देखिए, ये उनका अंदरूनी मामला है, इस पर हम लोगों को टिप्पणी करना बहुत उचित नहीं है। लेकिन ये ज़रूर है कि उनके इस प्रकार के जो विवाद चल रहे हैं, इससे दिल्ली की सरकार पर असर पड़ रहा है। दिल्ली की जनता को सरकार के क्षमता के आधार पर जो कुछ मिलना चाहिए वो शायद इससे प्रभावित भी हो सकती है। नेताओं के सोच कुंठित हो सकते हैं, नेता राजकाज की बजाय अपने व्यक्तिगत मामलों में इन्वॉल्व हो जाएंगे, तो ऐसे में निसंदेह जनता ही सफ़र करेगी।
सरकार पर प्रभाव पड़ रहा है, विकास में एक रोड़ा अटका हुआ है, जिस तरह से विवाद बने हुए हैं। आज जो बीजेपी के सारे काउंसलर हैं वो सचिवालय के बाहर धरना दे रहे हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि सरकार जो है वो इनके उनके साथ नाइंसाफ़ी कर रही है। कई महीने, कई साल हो गए हैं, तीन साल हो गए हैं, निगमों को सैलरी नहीं दी जा रही है। किस तरह लेते हैं अब आप?
नहीं, ये सब ऐसी चीज़ें हैं जिस पर सरकार को निर्णय लेना चाहिए और ख़ास तौर से आप पार्टी ने तो एक तरह से ये कमिटमेंट उसका था कि हम सारी समस्याओं का समाधान करेंगे और सरकार अच्छा चलाएंगे, पर ये सारी जब बातें सामने आ रही हैं और एक एक करके ऐसा महसूस हो रहा है कि उन समस्याओं का समाधान होना चाहिए, पर वो भी नहीं हो पा रहा है, तो इससे लगता है कि कहीं ना कहीं आप पार्टी की जो सरकार चल रही है उसका दृष्टि कहीं होना चाहिए, पर वो इस समय कहीं और वो लोग दृष्टि लगाए हुए हैं।
शास्त्री जी, केजरीवाल ने मदद मांगी है केंद्र सरकार से और आर्थिक ज़्यादा मदद की उन्होंने उम्मीद की है क्योंकि जिन जितना फंड दिया जा रहा है उन, उनका कहना है कि वो उतना ज़्यादा नहीं पड़ पा रहा है क्योंकि समस्याएं बहुत ज़्यादा हैं। तो केंद्र सरकार से आर्थिक मदद की और ज़्यादा उम्मीद की है, क्या केंद्र सरकार कदम बढ़ाएगी?
देखिए, इस बात को अगर देखा जाए तो जो हमारे वित्त मंत्री जी ने अपने बजट पेश किए थे उसमें स्पष्ट कर दिया था। उन्होंने कहा था कि अभी तक केंद्र सरकार की तरफ से जो राज्यों को 32% का सहयोग जाता है वो 42% जाएगा। अपने आप इसी से अंदाज लगा सकते हैं कि केंद्र सरकार कितनी लिबरल है फाइनेंशियली सपोर्ट करने के लिए, और इस तरह से अन्य अन्य और भी ऐसे विषय हैं जिस पर केंद्र सरकार राज्य सरकार के साथ सहयोग करती है। ये यूपीए की सरकार की तरह नहीं है कि जहां ये बात उठता था कि ये संघ की मर्यादा का उल्लंघन है और ख़ासतौर से केंद्र की सरकार राज्यों के साथ उनकी, उनकी संबंध ठीक नहीं है। हमारी सरकार राज्यों के साथ बेहतरीन संबंध बना करके और राज्यों के समग्र विकास के बारे में अग्रसर है।
तो बिल्कुल केंद्र सरकार मदद करने को तैयार है, लेकिन जिस तरह से आम आदमी पार्टी में विवाद जो है वो बने हुए हैं और लगातार खड़े हो रहे हैं, उससे ज़रूर दिल्ली के विकास में रोड़ा अटक सकता है। कैमरा पर्सन राकेश के साथ शगुफी खान, मुंसिफ टीवी, दिल्ली।